दोस्तों guess करो ये कौन सा phone है ये वही phone है जिसकी वज़े से हमारे चानल पे 50% वीडियो इसी के है और Poco F1 के 50% और सबसे important बात इस पे हमने इतने सारे experiments करें इतने सारे इतने सारे ROM टेस्ट करें इतने सारे भाई और पता इसमें कौन सी ROM चल रही है Android 16 ROM OMG देखो भाई Android 16 यूज़ कर रहा हूँ मैं इसकी उपर मतलब यकीन नहीं हो रहा है ये कहा वो बाबाली जमानी का phone है जिसमें एकदम वो पुराना Android 10 9 वाला phone और इसमें Android 16 और इंट्रेस्टिंग बात बोलू स्मूथनेस देखो इसकी स्मूथनेस देख रहे हो भाई डेवलेपर ने कमाल ही कर दिया है क्या ही बोले डेवलेपर को इस phone को अभी तक maintain करके रखा है भाई अभी भी custom ROMs रिलीज हो रहे हैं इसके लिए वो भी इतने अच्छे अच्छे ROMs भाई सच में हर कमाल का डिवाईस है मैंने तो इस डिवाईस को आज तक बड़े प्यार से रखा है भाई देख सकते हो बहुत प्यारा डिवाईस है भाई क्या ही बताऊ और आज हम इस phone का I mean ROM का review करेंगे installation process के साथ एक छोटा सा review होगा जादा कुछ नहीं होगा आपको proper steps guide देने वाला हूँ कि इसमें कैसे install करना Android 16 और सच बोल रहा हूँ ROM बहुत कमाल की है try करना smoothness बढ़िया है और सबसे अच्छी बात बोलू सच में बढ़िया है ROM try करो भाई और क्या ही बोलू यार पुराने याद यार ताज़ा हो गई भाई इस phone को लेके वाउ चलो वीडियो पे आगे बढ़ते हैं सबसे पहले यहाँ पर हम installation process के लिए लगने वाले requirement files के बारे में बात करते हैं तो चैसी कि आप देख सकते हो यहाँ पर क्या क्या फाइल्स लगईगी सबसे पहले तो firmware डाउनलोड कर लेना ठीक है सारे files की link description में है चिंता करने की जोरत नहीं है firmware लगेगा next file क्या लगेगी यहाँ पर लगेगे project infinity x की room जो की main important room है अब यह vanilla version है तो इसके साथ gapps flash करने पड़ेगी मतलब google play store वगए gapps मतलब google apps चाहिए न तो उसके लिए आपर आपको जो है निक कोर gapps का भी file डाउनलोड करना पड़ेगा उसके बाद next यहाँ पर twrp अगर आपके device में यह वाली installed है 3.7.1-12.1 k4-4.19 वाली तो यह install है तो ठीक है यह नहीं है तो इसको install करना पड़ेगा आपको उसके बाद last file यह है dfe इसको बोलते हैं disabled dm variety force encrypt file decrypt file भी बोलते हैं अब यह file optional है यह उन लोगों के लिए जिनका device decrypt है अगर आपको पता नहीं है device decrypt क्या होता है कैसे करते हैं तो वो उसका वीडियो में recovery कैसे install करते हैं यह मत पूछना क्योंकि मैंने recovery कैसे install करते हैं bootloader कैसे unlock करते हैं regarding videos अल्रड़ी बाना रखी है especially asus Zenfone Max Prime 1 के उपर तो आपको करना क्या है सबसे पहले step 1 क्या है आपके phone का bootloader unlock करना है जिसकी video link description में है step 2 क्या है आपके device में custom recovery TWRP की यह version flash करनी है I mean install करनी है आप PC के through करो या फिर दूसरे phone की help से करो मतलब PC से करो या फिर दूसरा कोई phone लेके उससे करो चलेगा ठीक है तो यह process के videos भी मैंने description में दिये हैं तो वो जाके पहले complete करो ठीक है उसके बाद आपको आना है इस video के उपर जहापर हम TWRP इंस्टॉल हो चुकिए है उसके बाद next flashing guide को follow करके उसके बाद ROM कैसी है देखेंगे और कुछ important बातों के बारे मैं अभी बात करूँगा चलो अभी start करते है सबसे पहली चीज तो आपको करना क्या है wipe पे आओगे advance wipe पे आओगे यहाँ पे आपको सारे boxes tick करनी है कुछ छोड़के जैसे कि micro sd card नहीं पकड़ना है तो यह सबको में tick करूँगा internal storage और USB OTG छोड़ना है क्योंकि उसी से तो connect करा है OTG में रखे है मैंने सारे files जो दिखाएते अभी तो अब इसको करेंगे swipe swipe करने के बाद जैसे यह successfully done होगा देखो लिखाए successful back आजाओगे अब install पे आओँगे install पे आके आपको करना क्या है यहाँ पर आपको select storage करके USB select करोगे OK करूँगा ठीक है तो क्योंकि मेरे सारे files का है USB के अंदर I mean OTG pen drive के अंदर अब यहाँ पे M1 अब required files के बारे में जैसे मैंने बोला था ठीक है तो जो अगर यहाँ पे install image पे tap करूँगा अगर आपने recovery flash नहीं करी थी अगर यहाँ फिर आपके phone के अंदर orange fox की recovery है या फिर दूसरी कोई भी recovery है कुछ दूसरे version की तो आप पहले recovery को flash करना है इसे select करोंगे recovery पे tap करोंगे उसके पाद swipe करोंगे मैंने already recovery select करी है तो यहाँ पे install zip पे आ जाता हूँ क्योंकि मेरे को flash कुण सी करना है zip files तो यहाँ पे tap करूँगा zip files आ गई हो गया successful लिखाएगा बात खतम बैक आ जाओ next file का install करनी है project infinity x की space new room तो यह room select करा अब यहाँ पे gapps को भी select करना है add more zips पे tap करो यह gapps को पकड़ेंगे gapps zips select कर अब भी swipe करूँगा तो दो files flash होगी पहले ROM फिर उसके बाद gapps अब यह gapps क्यों मैंने flash करी यह तो मैं रॉम में बताता नहीं हूँ क्योंकि सारे ROMs जो भी मैं ट्राय करता हूँ most of वो gapps के साथ होती है अभी gapps क्या है vanilla क्या है वो भी बताता हूँ सुनो gapps का मतलब वो होता है जिसमें google apps होती है like google play store वगरा सब कुछ google services बोलते है उनको और vanilla मतलब खाली ROM होती है मतलब आपका ROM जो boot होता है और बढ़िया दिखता है लेकिन उसके अंदर google के apps नहीं होती है गुगल play store वगरा services नहीं होती है तो उसके लिए चलो वीडियो को करता हूँ forward लहीं तो बोट time लग जाएगा मैंने वीडियो को forward करा है जैसे कि आप देख सकते हो successfully flash हो चुका है पहले gs flash हुआ फिर उसके बाद I mean पहले जो है हमारा ROM flash हो गया उसके बाद जो है हमारे gapps flash हो गई ठीक है तो यह देखो यहाँ पर दिखाएगा भई यह देखो यह रोम project infinite x और यह gapps अब next क्या करना है बस center का button दबाओ Y पर आओ format data पर आओ यहाँ पर लिखो Y E S और यह right button पर tap करो बात खतम उसके बाद reboot system का option आएगा उस पर tap करो phone चालू हो जाएगा बात खतम अब मैं यहाँ पर रुका क्यों हूँ कर क्यों नहीं रहा हूँ क्योंकि मेरा phone decrypt है मैं decrypted user हूँ अब यह decrypt क्या होता है पर click करो बात खतम phone चालू हो जाएगा ब रॉम भूड हो जाएगी लेकिन यह आप एक extra step मैं ले रहा हूँ format data मैं नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैं decrypted user हूँ अगर आप पता नहीं decrypted user क्या है तो कुछ मत करो यह file optional है यह नहीं करना है flash आपको अगर आप नहीं जानते हो decry decrypted user बनते हो अब यह decrypted user क्या है एक additional अलग चीज है उसको जानने के लिए link description में जाके देखो अब मैं यह decrypted file flash कर रहा हूँ क्योंकि मैं decrypted user हूँ और मैं decrypted रखना चाहता हूँ अपने device को को कि यह finish होने के बाद simply यहाँ पर reboot system पर tap करना है बात खतम उसके बाद phone चालू हो जाएगा आगर आप decrypted user नहीं थे तो आपने format data कर रहा था न जबिए ys linker right button पर tap कर रहा था keyboard पर तो वहाँ भी आपको reboot system पर tap करना था बस और कुछ नहीं है कर दिया मैंने reboot system पर tap अब इसका काम खतम हो चुका है OTG का मैं इसको हर्टा रहा हूँ OTG का काम खतम हो चुका है क्योंकि सारे files हमने flash कर लिए अब हमारा phone चालू होगा और phone चालू होने में थोड़ा time लगेगा boot होने में time लगता है first time ठीक है तो wait करो मैं तो बोलूगी कि first गया है phone hang हो गया है logo में अ इसका सकता है phone boot होने में first time तो wait करना कुछ करना नहीं है wait करो फिर boot हो जाएगा boot होने के बाद कुछ इस तरह interface रहेगा और उसके बाद अपना जो login आइडी है वह login कर लेना है यहाप पे play store के ऊपर और उसके बाद जो apps चाहिए हो install कर सकते हो जैसिकि आप इस आदा apps है नही पर मैं इसको hold करता हूँ और यह देखो latest Android 16 पर हमारा Rome जो है I mean हमारा Asus Zenfone Max Pro M1 वो डू चुका है भाई साब मज़ा आ गया सच में सच में मज़ा आ गया भाई मतलब कमाल हो गया भाई कहा यह पूराना बाबा आली जमानी का फोन और यहाँ पर हम लेटेस्ट Android 16 यूस कर रहे और smoothness भी देख रहे हो ना बिल्कुल smooth है एकदम और notification panel भी देखके आपको बड़ा अच्छा लग रहा होगा तो यह जो है कुछ इस तरह से हमें जो के device देखने को मिलेगा अब बात करता है banking apps के बारे में देखो मेरी बात ध्यान से सुनना यह है integrity यानि play integrity application इस application को play store से आपको डाउनलोड करना है नाम कह है play integrity API checker इस application को डाउनलोड करके install करो install करने के बाद open करो checkpad करो उसके बाद यहाँ पर यह दो green checks ह होने चाहिए first second basic integrity device integrity यह दोनों pass होने चाहिए तो आपके banking apps अच्छे से चल जाएंगी near to near most of the banking apps चल जाएंगी कोई दिक्कत ने आएगी अब यह जो तीसरा यह wrong है इसकी जरूरत तो उत्ता नहीं पड़ेगी बट यह भी pass रहगा तो अच्छा रहगा बट अगर वो pass नही आप से रन नहीं करेंगे तो इनको fix करना पड़ेगा fix कैसे करोगे back आओ, settings पर आओ, infinity suit पर आओ, नीचे चलो, यहाँ पर missliness पर क्लिक करो, spoofing पर क्लिक करो, इसके पास scroll down करो, यहाँ पर आपको मिला है select key box, xml to spoof, इस पर tap करो और आपको यहाँ पर एक file select करनी पड़ेग उसमें जानकारी दी गई है, तो आप उस वीडियो को देखो, एक short वीडियो छोटा सा, उसकी link description मिल जाएंगी, देख लेना वो, ठीक है, उसके बाद जो है आपका यह अगर wrong था, I mean wrong हो रहा है यह, तो यह pass हो जाएगा, जैसे आप भी ROM install करोंगे तो pass ही रहेगा, दिक्क मैंने का phone ही है, और अभी यहाँ पर मैं use करों latest Android 16, मजा आ गया भई सच में, बात करें, डाइलर की तो यहाँ पर आपको call recording का option देखने को मिल जाएगा, यह Google डाइलर नहीं है, ठीक है, और बाकी और भी options आपको देखने को मिल जाएगी, आपको play store open करना है, और आपको जो यही बता हूँ अभी, must roam है, try कर सकते हो, try के install कर लो, और बात करों यहाँ पर camera के बारे में, तो वो भी काफी जाद अच्छा देखने को मिल जाता है, ठीक है, वीडियो अगिर आप अच्छे से record कर पाऊंगे, अब बोलोगी कि इससे जादा अच्छी quality जाहिए, तो आपक developers को support करो, please, ठीक है न, बहुत कम लोग, भाई, काम करते हैं, इतने पूराने device पर, अभी तक maintain करके रखा है, भाई, salute है developers को, ठीक है, तो please उनको support करो, कुछ उनको donate वागेरा करो, आप अभी भी use कर रहे है, अपना Asus Zenfone Max Prime 1, और still यह बहुत बढ़िया चल रहा है, मेरे ह खतम क्यों नहीं हो रही करके लगता है मुझे तो, literally भाई, सच में मज़ा आजाता है, ठीक है न, तो video यही था, please support करो मुझे भी, एक like और एक share करो, ताकि मैं ऐसा content आगे भी आपके लिए प्रोवाइड करते रहूं, क्योंकि बहुत कम लोग देखते हैं यार, ऐसे videos, मतल इतना ही request करोंगा, और क्या, एक like बरसा दो, और नीचे hype का button है उस पर tap करो, अभी तक subscribe नहीं करे हो, तो subscribe करे के bell icon दबाओ, मिलते अगले वीडियो में, love you guys, goodbye, take care